Hi guys, welcome back to my YouTube channel and I hope आप सभी लोग अपनी अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अच्छे करने वाले हो। इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जो आपके AndroidTV के लिए बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। अब AndroidTV के अंदर आपको एप्लीकेशन किस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हो या फिर अपने AndroidTV के अंदर आप apk किस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हो, इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है। आई बटन के अंदर या फिर डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका आपका लिंक मिल जाएगा। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। अब ये apk आपको कहाँ मिलेगा? आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ गूगल पे जाना है। गूगल के सर्च बार के अंदर जाके आपको लिखना है एच डी स्ट्रीम्स। जैसे आप एच डी स्ट्रीम्स लिख के सर्च करोगे, जो पहली लिंक आएगी उसके ऊपर आपको क्लिक करके डायरेक्टली apk डाउनलोड कर लेना है। इस apk को डाउनलोड करने के बाद आपको सिर्फ और सिर्फ किसी भी पोर्टेबल ड्राइव से इसे अपने टीवी के अंदर जाके इंस्टॉल करना है। तो अभी हम लोग चलते हैं टीवी की तरफ और देखते हैं कि किस तरीके से सारी चीज़ें होती हैं।
ऑलराइट, तो अभी हम लोग आ चुके हैं टीवी पे और यहाँ पर मैंने अपना पेन ड्राइव कनेक्ट किया हुआ है। ये है वो एच डी स्ट्रीम apk जिसके बारे में मैं आपको बताया था। तो मैं ना फटाफट से इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। यहाँ पर क्लिक करते हैं इंस्टॉल पे एंड लेट द सॉफ्टवेयर या apk install. Alright, install complete हो चुका है। अभी मैं इसे ओपन करता हूँ। फर्स्ट टाइम जब कोई भी apk आप इंस्टॉल करते हो ना तो थोड़ा ओपन होने में टाइम लेता है, वैसे ही यहाँ पे टाइम लेगा थोड़ा। तो उसके बाद कुछ इस तरीके की स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो। ऑलराइट, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ डायरेक्टली जो ये स्टार्ट यूजिंग दी ऐप है ना, उसके ऊपर आपको कर्सर लेके आके क्लिक करना है। और जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे इस तरीके का लोडिंग आएगा और एक लोगो आएगा एच डी स्ट्रीम का, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो लोगो आ चुका है उस पर्टिकुलर apk का। और यहाँ पर ये कुछ इस तरीके का जो होम स्क्रीन इंटरफेस है उस एप्लीकेशन का, वो कुछ ऐसा है। ऑलराइट, अगर मैं ना थोड़ा स्क्रॉल डाउन करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सारे जो कंट्रीज़ है, बांग्लादेश हो आ, या फिर इंडिया हो, सारे कंट्रीज़ के आप यहाँ पे चैनल देख सकते हो। USA, UK, Pakistan, Qatar, Nepal, France, सभी के आप यहाँ पर चैनल्स देख सकते हो। ऑलराइट, तो अभी हम लोग तो इंडिया से बिलोंग रखते हैं, so will go to India. Let me just select India. India में का कोई भी हम लोग एक पहले चैनल देखते हैं, आपको मैं दिखाता हूँ कि कौन सा चैनल देख सकते हैं। ओके, जो ये नाइन एक्स जलवा दिख रहा है ना, इसे मैं क्लिक करता हूँ। ऑलराइट, जैसे आप क्लिक करोगे आपको ना कुछ लिंक्स मिलेंगे, उनमें से किसी भी एक लिंक पे आप क्लिक कर सकते हो। और यहाँ पे आपको कोई भी प्लेयर चूज़ करना है। मैं हमेशा ना डिफ़ॉल्ट वाला चूज़ करता हूँ, जो एच डी स्ट्रीम वाला होता है वही चूज़ करता हूँ। और ये देखिए स्टार्ट हो चुका है। ऊपर की तरफ आप देख भी सकते हो कि नाइन एक्स जलवा यहाँ पे दिखा रहा है। ऑलराइट, तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे ऑनलाइन देख सकते हो। ये जो पूरा apk है ना, ये आपको हेल्प करेगा लाइव टीवी देखने में। ऑलराइट, तो अभी हम लोग फिलहाल इंडिया के अंदर जाते हैं और यहाँ पर जो मोर ऑप्शन है उसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, मोर के ऊपर। और ये देखिए यहाँ पे इंडिया के जितने भी कैटेगरीज हैं या इंडिया में जितने भी चैनल्स हैं उनकी सारी लिस्ट यहाँ पे आपको दिख रही है।
यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको इतने सारे लिंक्स मिल जाते हैं, एस डी, एच डी, सारे तरीके के आपको लिंक मिल जाते हैं। आप अपने हिसाब से उन लिंक को चूज़ कर सकते हो। तो मैं ये लिंक चूज़ करता हूँ एच डी स्ट्रीम, और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरा आज तक भी स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि मैंने आज तक सिलेक्ट किया था। यहाँ पे आप देख सकते हो कि आज तक मेरा सिलेक्ट हो चुका है। यहाँ पे और एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि मेरा जो इंटरनेट कनेक्शन है वो थोड़ा वीक है, इसकी वजह से ये जो आपको चैनल्स दिख रहे हैं उनके लोगो आपको यहाँ पे नज़र नहीं आ रहे। अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन अच्छा है तो आपको यहाँ पे सारे चैनल्स के लोगो भी दिख जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से ना आप चैनल्स देख सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, बहुत अच्छी लगी हो सब्सक्राइब कीजिए। Hope you see in my next video. Till then take care, bye bye.